Welcome to channel knowledge of pharmacy. KOFOL syrup का आज हम रिव्यू करते हैं। तो ये आयुर्वेदिक कफ रिलीवर है, यानी ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है और कफ से ये राहत दिलाती है, यानी कफ कफ से जो है आराम दिलाती है। और नॉन ड्राउजी फार्मूला, यानी ये जो है नींद भी नहीं लाती है, ये ड्राउजनेस काज नहीं करती है, ये नींद नहीं लाती है और जो है नींद बिना लाए हुए कफ से राहत दिलाती है। वहीं इसके ब्रांड नेम की बात करते हैं तो चर्क, चर्क जो कि चर्क कोफोल, चर्क का ये काफ़ी फेमस ब्रांड है। और इसमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट हैं एक एक करके चर्चा करते हैं। तो इस पर टोटल 14 इंग्रेडिएंट हैं, यानी 14 इंग्रेडिएंट हैं। तुलसी सबसे पहला है तुलसी, जो कि एक एंटी कैंसर ड्रग है, एंटी कैंसर ड्रग है और एंटी डायबिटिक है, एंटी माइक्रोबियल है, यानी एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी रखती है। तुलसी को आप जान ही रहे हैं, बहुत ही अच्छी औषधि है। ये खांसी को रोकती है, यानी खांसी जो आती है उसको रोकने का कार्य करती है और लीवर और किडनी के डिजीज के लिए भी फ़ायदेमंद होती है। तो तुलसी भी इसमें है। और जो दूसरा इंग्रेडिएंट है एडूसा या वसाका, ये बुखार, खांसी और अस्थमा के लिए बहुत ही अच्छा है। और तीसरा जो इंग्रेडिएंट है हल्दी, ये आप ही जान रहे हैं हल्दी जो है, हल्दी जो है पहले से भी और ये मसालों में यूज होती है। तो हल्दी खांसी को या इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने का कार्य करती है, इम्यूनिटी हांस इन्हांसर है, यानी इम्यूनिटी को बढ़ाती है। सोंठ जो कि सूजन को कम करती है, बहुत पहले से सोंठ यूज हो, हो रहा है सूजन को कम करने के लिए, और ये जो है सौंठ भी इसमें है। और अगला जो इंग्रेडिएंट है वो है बहेड़ा। बहेड़ा जो है आप जान ही रहे हैं बहेड़ा, तो ये वात, पित्त और कफ यानी लीवर के डिजीज़ में भी काम करता है। आरटीआई यानी जो <clears throat> आरटीआई रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है उसमें भी कार्य करता है। और थ्रोट में, थ्रोट का जो इन्फेक्शन होता है टॉन्सिलाइटिस में भी ये हेल्प करता है। मुलेठी, मुलेठी पहले से पान में यूज हो रही है। मुलेठी जो है गले की खराश से आराम दिलाती है, तो मुलेठी भी इसमें इंग्रेडिएंट है। भट, भटक यानी भट, भटकटिया यानी भटकटिया, भटकटिया जो है ये कफ से यानी जो खांसी होती है उससे राहत दिलाती है, फीवर और हार्ट की डिजीज़ से भी राहत दिलाती है। और जो अगला इंग्रेडिएंट है बन फासा, बनफासा जो हेडक से या ब्रोंचाइटिस, जहाँ पे टिस जुड़ गया है, टिस का मतलब होता है कि इन्फ्लामेशन, यानी ब्रोंची में हमारे इन्फ्लामेशन है, सूजन है और रेडनेस है, तो उससे भी ये राहत दिलाता है। वहीं और ये फीवर से भी राहत दिलाता है।
बोनसाई जूनी, Juniper, इसमें भी है, ये ब्रोंचाइटिस के लिए और दर्द के लिए, दर्द से राहत दिलाता है। और अगला जो इंग्रेडिएंट है भरंगी, ये क्या करता है, सिर दर्द से, बुखार से, खांसी से, फोड़ा से राहत दिलाता है। और पीपली भी इसमें है, पीपली जो है ब्रोंचाइटिस या अस्थमा से, अस्थमा या क्रोनिक ब्रोंचाइटिस से राहत दिलाती है। हेपाटाइटिस, कफ या ट्यूमर में भी लाभ करती है। उसके बाद जो ट्वेल्व इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट है अकरकरा। अकरकरा दांत के दर्द के लिए अच्छी है, टंग के लिए, लिम्फ के लिए, आरटीआई के लिए बहुत ही अच्छी मानी गई है। उसके बाद जो थर्टीन है वो काली मिर्च। काली मिर्च कैंसर के लिए, कब्ज के लिए, गले में खराश के लिए बहुत ही अच्छी है। अदरक, अदरक आप जान ही रहे हैं, खांसी के लिए, कब्ज के लिए, पेट के लिए और गैस के लिए, यानी अदरक और काली मिर्च आप ही जान रहे हैं सब्जियों में, इस जो मसाले होते हैं उसमें भी प्रयोग में लाई जाती है। तो ये बहुत ही beneficial इसमें इंग्रेडिएंट जो फोर्टीन है, जो कि कफ, कफ यानी जो कफ होता है उससे राहत दिलाती है, खांसी से राहत दिलाती है। वहीं पे देखते हैं डॉक्टर इसको कहाँ पे प्रयोग में लेते हैं, तो relief for cough, यानी कफ यानी कैसी भी खांसी हो उससे ये राहत दिलाने का काम करती है। और beneficial in the wet and dry cough, ये दोनों में लाभदायक है, चाहे वो गीली यानी गीली खांसी हो या सूखी खांसी हो, दोनों से ये राहत दिलाती है। और नेचुरली optimise immune system, ये जो प्रतिरोधक क्षमता होती है बॉडी की, उसको क्या करता है ये नेचुरली यानी जो प्राकृतिक ये उसको बढ़ाने का कार्य करता है ये औषधि। और ये bronchial asthma, जो ब्रांची में अस्थमा हो जाता है उसमें ये लाभदायक है। और anti-inflammatory सूजन को कम करती है और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी भी रखती है, यानी जो है एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी रखती है। तो ये इसके काम है, यानी खांसी के लिए एक हर्बल सिरप है जो गले की जो सिकुड़न को दूर करता है, गले की सिकुड़न को दूर करता है। कफ वाली खांसी हो या सूखी खांसी हो उससे आराम दिलाता है, गले में सूजन हो, खराश हो गले में, तो ये अच्छा काम करता है। तो इस तरीके से ये काम करता है। वहीं इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं, तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि ये आयुर्वेदिक है। और डोजेज की बात करें तो इन्फेंट जो यानी जो इन्फेंट हैं उनको आधा टी स्पून फुल, आधा चाय का चम्मच उनको देना है सुबह शाम, और दोपहर भी दे सकते हैं। चिल्ड्रन जो हैं, जो बड़े बच्चे हैं, उनको एक टी स्पून फुल यानी एक चाय का चम्मच देना है। और जो एडल्ट हैं वो दो या तीन टी स्पून फुल, एक दो, आ, मतलब दो या तीन चाय का चम्मच थर्टी यानी जो है three time sorry three times daily, या जैसा आपके डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, थ्री टाइम करते हैं यानी टीडीएस करते हैं या बीडी करते हैं, दो बार करते हैं, तो वो उनके अकॉर्डिंग आप इसको लें। ओके thanks. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।